जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Goal Indian Army में। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जिन स्टूडेंट्स ने 2021 में Air Force AFCAT का एग्ज़ाम दिया था, जिसके बाद इसके सिलेक्शन प्रोसेस की प्रक्रिया काफ़ी समय से चल रही थी, तो दोस्तों कुल मिलाकर मैं आपको बता दूं कि Air Force ने AFCAT के स्टूडेंट्स का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, इसकी मेरिट लिस्ट आ चुकी है कि कितने कैंडिडेट्स को इन्होंने सेलेक्ट किया है Air Force में AFCAT के लिए जिन्होंने भी अप्लाई किया था और जो बच्चे इसमें पास हो चुके हैं उनकी merit list Indian air force ने जारी कर दी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसमें आप अपना नाम चेक कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ का लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक करके उसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें अपना नाम चेक कर सकते हैं। दोस्तों जब आप यहां पर मेरिट लिस्ट को ओपन करोगे तो सबसे पहले उसमें मेल कैंडिडेट्स के नाम लिखे होंगे जो कि लगभग 200 कुछ के करीब हैं, 200-250 से ज़्यादा हैं। और उसके बाद फीमेल कैंडिडेट्स के नाम लिखे होंगे जो 125 के आसपास हैं। और उसके बाद एनसीसी स्पेशल एंट्री के मेल कैंडिडेट के नाम लिखे होंगे और उसके बाद एनसीसी स्पेशल फीमेल कैंडिडेट्स के नाम लिखे होंगे। तो इस तरह से इन्होंने पूरी मेरिट लिस्ट बच्चों की जारी कर दी है, जिसको आप चेक कर सकते हैं। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इसके साथ ही दोस्तों मुझे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी आपको प्रोवाइड करवानी है, आप बने रहिए हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जिन भी बच्चों का सिलेक्शन इस बार Air Force AFCAT में नहीं हुआ है उनके लिए अनअकैडमी एक बहुत ही बढ़िया ऑफर लेकर आया है। दोस्तों अनअकैडमी की तरफ से AFCAT के स्टूडेंट्स के लिए एक स्पेशल बैच की शुरुआत की गई है। इस बैच का नाम है चेतक बैच। दोस्तों ये बैच 2022 के स्टूडेंट्स के लिए है जो Air Force AFCAT की तैयारी करना चाहते हैं। साथियों मैं आपको बता दूं कि इस बैच की शुरुआत 8 दिसंबर को हो चुकी है और ये बैच आपका 15 फरवरी 2022 तक चलने वाला है। और इसमें आपको सभी सब्जेक्ट के टीचर अलग-अलग प्रोवाइड करवाए जाएंगे, मैथ के अलग, जीके के अलग, इंग्लिश के अलग और रीजनिंग के अलग। और सभी फैकल्टी नंबर वन फैकल्टी है, इंडिया की नंबर वन फैकल्टी को अनअकैडमी प्रोवाइड करवाता है। तो अगर इस बार आपका सिलेक्शन AFCAT में नहीं हुआ है तो आप अनअकैडमी का ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। साथियों यहाँ पर जो अनअकैडमी है वो बच्चों की पूरी हेल्प करता है। इसके साथ ही दोस्तों अगर आप नेवी की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर नेवी के बच्चों के लिए ब्रह्मपुत्रा बैच की शुरुआत की गई है। ये जो बैच शुरू हो रहा है आपका, ये 22 दिसंबर से लेकर 28 फरवरी तक चलेगा। तो दोस्तों अगर आप नेवी की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो।
और इसके साथ ही अगर आप NDA की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए भी न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है जिसका नाम है अजय। दोस्तों NDA का जो ये बैच है ये 22 दिसंबर से आपका शुरू हो रहा है और ये 30 मार्च तक चलेगा। साथियों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी पर बहुत अच्छी पढ़ाई होती है और बच्चों के सभी डाउट्स क्लियर किए जाते हैं और सबसे ज्यादा सिलेक्शन देने वाला प्लेटफॉर्म बन चुका है आपका अनअकैडमी। दोस्तों आपको सभी बैच के जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के मिल जाएंगे। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक कर कर इन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं आपको दोस्तों बता दूं कि यहाँ पर अगर आप हमारे कोड का यूज करते हैं इसके बैच को परचेज करने में तो आपको वहां पर पूरे 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसलिए दोस्तों अगर आप किसी भी बैच को ज्वाइन करें तो आप हमारे कोड का यूज जरूर करें, जिससे आपको पूरे 10% का उस पर डिस्काउंट मिल जाएगा। दोस्तों ये अनअकैडमी पर बहुत ही बढ़िया ऑफर चल रहा है, इसका आप लाभ उठाइए और अपनी तैयारी को पूरे अच्छे तरीके से कीजिए। तो आप अपनी स्टडी के अकॉर्डिंग इनका बैच ज्वाइन कर सकते हैं। तो साथियों जिन बच्चों का सिलेक्शन इस बार Air Force AFCAT में हो चुका है, यानी कि उनका नाम इस मेरिट लिस्ट में आ चुका है, तो अब आगे क्या प्रोसेस रहेगा उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अब Air Force AFCAT के द्वारा आपका मेडिकल एग्जामिनेशन लिया जाएगा, आपको मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, जिसके लिए आपको एक एडमिट कार्ड मिलेगा और एक फिक्स डेट आपको बता दी जाएगी कि इस दिन आपका मेडिकल होना है। साथियों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मेडिकल में आपकी फुल बॉडी का चेकअप किया जाएगा, आपकी बॉडी के हर पार्ट को वो अच्छे से चेक करेंगे कि कहीं पे कोई समस्या या कोई दिक्कत तो नहीं है। आपके आंख, नाक, कान, हाथ, पैर, हर चीज को बहुत ही अच्छी तरह से, बहुत ही बारीकी से जांच की जाती है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मेल कैंडिडेट्स का जो मेडिकल है वो मेल डॉक्टर करेंगे और फीमेल कैंडिडेट्स का मेडिकल फीमेल डॉक्टर ही करेंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हमसे कमेंट में पूछते हैं, इसलिए मैंने इस चीज को भी आपको बता दिया। और इसके साथ ही हमने मेडिकल की फुल वीडियो बना रखी है कि डिफेंस में मेडिकल कैसे होता है, आप हमारे चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। इसके साथ ही अगर कोई समस्या आपको है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे उसका रिप्लाई देने की। इसके साथ ही हम इसकी एक फुल वीडियो आपको प्रोवाइड करवा देंगे, तो यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। तो साथियों डिफेंस से जुड़ी सभी इन्फॉर्मेशन हम अपने चैनल पर प्रोवाइड करवाते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के घंटे को भी दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सही समय पर पहुंच जाएं। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।